मटन हो, वो भी हांडी वाला, भाई क्या बात है। हांडी वाला मटन तो खाते बनता है और इसे चंपारण मटन भी कहते हैं और ये पटना की बहुत ही फेमस रेसिपी है। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया है। तो सबसे पहले मैंने इस स्लाइस के साइज में मैंने प्याज को कट कर लिया है। लगभग ये हमारा वन के जी प्याज है और साथ में ही हम यहाँ मटन भी ऐड कर देंगे। ये हमारा सवा किलो मटन है। मटन को मैं पहले से साफ से धो के रख रखी थी। और हाँ, मटन को मैरिनेट करने के लिए हमें बड़ा बर्तन ही चाहिए, फैलादार बर्तन जिसमें हम सारे मसाले और प्याज डाल के बढ़िया से मिला सके। तो यहाँ पे हम पाँच छह मिर्च डाल देंगे उसके डंठल को तोड़कर। हरी मिर्च डाल रहे हैं हम यहीं पे, साथ में सूखी लाल मिर्च भी डाल देंगे, पाँच छह ये भी है, और पाँच छह तेज पत्ता भी डाल देंगे। दो इंच हम दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे और साथ में डाल देंगे ये बड़ी इलायची, ये चार बड़ी इलायची है और ये पाँच छह छोटी इलायची डाल देंगे यहाँ पे। और डाल देंगे ये जावित्री का फूल, ये पूरा फूल हम डाल रहे हैं एक, देख सकते हैं आप। इससे हमारे मटन में जो बहुत ही अच्छा खुशबू और स्वाद आता है। ये दो हम स्टार वाले फूल भी डाल रहे हैं। कई जगह पर इसे चक्र फूल भी बोलते हैं। और यहीं पे हम डाल देंगे सात आठ लौंग और ये फ्रेश अदरक और लहसुन कूट के डालेंगे हम। पेस्ट नहीं डाल रही हूँ मैं, पीस कर ये फ्रेश कूट के डाल रही हूँ। तो सभी खड़े मसाले डल चुके हैं। अब यहाँ पे हम मसाले ऐड करेंगे। तो मैं डेढ़ चम्मच डालूंगी हल्दी पाउडर और एक चम्मच हम लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं। तो यहीं पे मैं डाल दूंगी अब धनिया पाउडर, इसे भी हम डालेंगे डेढ़ चम्मच। और ये हम डाल देंगे जीरा एक चम्मच भर के। साथ में काली मिर्च और जीरा का पाउडर, भुना हुआ जीरा और काली मिर्च चाहिए, और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। साथ में हम ये डाल देंगे साबुत लहसुन, क्योंकि क्योंकि इसके बिना तो हांडी मटन अधूरा है। तो मैंने छः सात लहसुन साबुत डाल दिया और ये आधी कटोरी मैंने दही भी ऐड कर दिया यहाँ पर। ये मीठी दही है, खट्टा दही नहीं है ये। साथ में हम डाल देंगे गरम ऑयल, इसे मैंने गरम करके ठंडा कर लिया है। तो यहाँ पे हम फैलाते हुए डालेंगे तेल को। मैंने मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल किया है और इसमें गाइस सरसों का तेल ही डाले तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि इसी में ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। अब सभी को हम हाथों की हेल्प से मिला लेंगे बढ़िया से। ये चम्मच से ना करें क्योंकि चम्मच से नहीं मिल पाएगा, तो इसे हम हाथों के हेल्प से मिलाएंगे। ये हाथों से ही अच्छी तरीके से मिल पाएगा। और यहाँ पे तो मैं एक चीज़ भूल ही गई, मैंने कश्मीरी लाल मिर्च नहीं डाला।
जो कि कलर के लिए बहुत अच्छा होता है। कोई ज़रूरी नहीं है आप डालो ना डालो, बाकी कलर के लिए तो ये बहुत अच्छा होता है। तो मैं एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च यहाँ पे ऐड कर दूंगी। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हो। तो मैं सभी को मिला लूंगी बढ़िया से। और हाँ, जैसे कि मैंने बताया था आपको कि मैं सवा किलो मटन में एक किलो प्याज का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि प्याज से ही ग्रेवी बनकर तैयार होगा हमारा। इस रेसिपी में हम टमाटर और पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो आप देख सकते हैं सारे मटन है जो मसालों में कितने अच्छे तरीके से मैग्नेट हो चुका है। ये देखिए, अब यहीं पे हम लेंगे एक हांडी। हांडी का साइज आप अपने हिसाब से देखिए कि जितना मटन आप बना रहे हैं उतना उसमें आराम से आ जाए। तो हांडी को मैंने पहले से धो के सुखा लिया था। यहाँ पे मैं डालूंगी थोड़ा सा तेल। इसको मैं चारों तरफ बढ़िया से फैला लूंगी ताकि जब हम मटन डाले तो हमारे नीचे से ये चिपके ना और जले ना। तो सभी मैं चारों तरफ अच्छी तरीके से मैं मिला लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं चारों तरफ अच्छी तरीके से लग चुका है। तो अब मैंने यहाँ पे जो मैग्नेट करके मटन रख रखी थी यहाँ पे हाथों की हेल्प से इसमें डालूंगी। तो सभी मटन को हम डालेंगे इसमें फैलाकर। मैंने इतना बड़ा हांडी लिया है कि मेरा सवा किलो मटन इसमें आराम से आ जाएगा। ये हांडी मटन तो बनाने में बहुत आसान होता है और इसका टेस्ट भी है ना जो बहुत लाजवाब होता है। क्या करना है, बस एक बार सारे मसाले मिला लो मटन में और हांडी में डाल दो, बस और बन जाता है ये। तो सभी मटन को मैंने इसमें डाल दिया है। ये सारे मसाले जो बचे इसे भी हम डाल देंगे, वेस्ट नहीं करेंगे कुछ भी, क्योंकि इसी में तो स्वाद होते हैं। तो सभी मसालों को डालकर अब हम लगाएंगे हांडी में ढक्कन। तो देखिए हमने ढक्कन लगा दिया। जिसके पास मट्टी का ढक्कन ये ना हो तो स्टील का भी ढक्कन लगा सकते हैं जिनके पास ना हो। तो ये मैंने आटा गूंद के रख रखा था, इसको मैं लंबा सा करके इस साइड से चिपका दूंगी ताकि जो हमारी स्टीम बने ये हांडी के अंदर वो बाहर ना निकले। देखिए तो इस तरीके से हम लगा देंगे। अब चारों तरफ से इसको चिपका दूंगी मैं ताकि इसका स्टीम है जो बाहर बिल्कुल भी निकल ना पाए। ये मटन जो है पूरी तरीके से भाप से बनकर तैयार होगा और घबराए ना आप, ये ना ये जलेगा ना चिपकेगा और ना ही ज़्यादा गलेगा। जैसा मैं आपको बता रही हूँ ये ट्रिक और टिप पूरा फॉलो करेंगे तो आपका भी बिल्कुल ऐसे ही बन के तैयार होगा हांडी मटन। तो देखिए मैंने आटा लगा दिए सब जगह चारों तरफ से। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हमने आटे को लगा दिया है। ये कहीं से भी अब इसमें स्टीम नहीं निकल के बाहर आएगा।
ये देखिए, हमारी जो ढक्कन है वो भी नहीं हिल रही है, बिल्कुल सेट हो चुका है। अब हम हांडी को गैस पे चढ़ा देंगे। पहले के दो से तीन मिनट जो हम हाई फ्लेम रखेंगे बिल्कुल, और उसके बाद कर देंगे गैस को बिल्कुल स्लो, और आधे घंटे के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। तो देखिए आधा घंटा हो चुका है। इसकी ये पहचान है कि आटा पूरी तरीके से हर जगह से सूख चुका है और स्टीम हमारा कहीं से भी अभी तक बाहर नहीं आ रहा है। ये आप भी देख सकते हैं। अब हमें करना यह है कि कपड़े की हेल्प से हमें हांडी को इस तरीके से हिलाना है ताकि हमारा जो मटन है अंदर वो चिपके ना। इस प्रोसेस को हमें एक से दो बार करना है। हांडी को चढ़े हुए सवा घंटा हो चुका है। अब हम इसका ढक्कन हटाकर देखेंगे कि हमारा पका है या नहीं। तो एक नाइफ के हेल्प से मैं आटे को कट कर लूंगी और ढक्कन को हटा दूंगी। अगर ढक्कन खोलने के बाद थोड़ी कसर रह गई हो हमारे मटन में, तो हम ढक्कन को लगा के दोबारा से हांडी को गैस पे चढ़ा देंगे और मटन को पका लेंगे। पर लगता है हमारा मटन पूरी तरीके से पक चुका है और तैयार हो चुका है। गाइस, ये आप भी देख सकते हैं। तो मैं आटे को पहले हटा दूंगी ताकि आटा है जो अंदर ना चला जाए। तो सभी आटे को मैंने साइड से साफ कर लिया है। हमारा प्याज और कितना बढ़िया से गल के ग्रेवी बन चुका है और मटन भी बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। जो लहसुन हमने साबुत साबुत डाला था वो भी बहुत अच्छा जूसी जूसी बन के तैयार हुआ है। ये देखिए, मैं चेक करके दिखाती हूँ आपको। साइड से पहले ये जो तेज पत्ता वो हटा देती हूँ मैं। मटन है जो ज़्यादा गर्म है तो हाथ से तो हम चेक कर नहीं पाएंगे, तो एक चम्मच की हेल्प से हम चेक करेंगे इसे। ये देखिए, देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये गल चुका है, पक चुका है, पूरा कुक हो गया है ये। तो हमारा मटन तो तैयार हो चुका है। यहीं पे हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता। अब इसे हम मिला देंगे। भाई मटन तो लाजवाब बना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।